आज हमने बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रबड़ीदार बाज़ार की kulfi से कहीं ज़्यादा टेस्टी kulfi घर पर बनाकर तैयार की है। एकदम परफेक्ट माप के साथ बनाई है। आप इसे बनाकर देखिएगा, आपके घर में सब खुश हो जाएंगे।
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना।
kulfi बनाने के लिए हमने यहाँ पर भारी तले की स्टील की कढ़ाई ली है। आप kulfi स्टील की या लोहे की कढ़ाई में ही बनाइएगा। हमने इसमें दो चम्मच पानी डाला और उसके बाद एक लीटर दूध डाल दिया है। हमने यहाँ फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और दूध को कंटिन्यू चलाते हुए पहले एक उबाल आने तक पकाएंगे। हमने दूध को डालने से पहले जो पानी डाला था उससे जल्दी से दूध नीचे तले पर चिपकता नहीं है। दूध को पकाते हुए हमें केवल एक मिनट हुआ है, अभी उबाल नहीं आया है, केवल दूध हल्का सा ही गर्म हुआ है। तो इस वक्त हम थोड़ा सा दूध एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। तो मैंने करीब दो बड़े चम्मच दूध अलग निकाल लिया है और जो बाकी दूध है इसे हम उबाल आने तक पकाएंगे। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा आप इस वक्त इसमें केसर के धागे डाल दीजिए। उबाल आने पर आप तुरंत यदि केसर डाल देते हैं तो केसर का कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, साथ ही केसर का जो फ्लेवर है वो भी बहुत अच्छा आ जाएगा। बस अब हमें इस दूध को मीडियम फ्लेम पर कम से कम 20 मिनट के लिए पकाना होगा। आप इसको हर एक दो मिनट से चलाते रहिए। तब तक हम एक तैयारी कर लेते हैं। हमने जो दूध साइड में रखा था उसमें हम दो चम्मच Milk Powder डालेंगे। Milk Powder डालने से kulfi में बहुत ही बढ़िया मावे जैसा टेस्ट आता है। तो एक लीटर दूध के लिए दो चम्मच Milk Powder इनफ है। Milk Powder को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध एकदम हल्का सा ही गर्म है तो Milk Powder बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये हमारा Milk Powder वाला घोल बनकर तैयार हो चुका है। अब हम ये Milk Powder वाला घोल दूध में डाल देते हैं। थोड़ा-थोड़ा घोल आप डालते जाइए और इसे मिक्स करते जाइए। तो हमने सारा घोल दूध में डाल दिया है। अब हमें दूध को बस पका लेना है कम से कम 20 मिनट के लिए। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम पर किया हुआ है। आप दूध को पकाते पकाते साइड में जो मलाई जम रही है उसे इस तरह से कलछी से हटाते हुए दूध में ही मिक्स करते जाइए, जिससे आपकी kulfi एकदम रबड़ीदार बनकर तैयार होगी। अभी हमें दूध को पकाते हुए करीबन 15 मिनट हो गया है। केसर ने अपना अच्छा कलर छोड़ दिया है, लेकिन मुझे ये थोड़ा सा कम लग रहा है, एकदम मार्केट वाला कलर नहीं आया है। तो मैं यहाँ पर केवल एक पिंच येलो फूड कलर डाल रही हूँ। फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हो। बस अब हमें दूध को कम से कम 5-6 मिनट के लिए और पकाना होगा। दूध को पकाते हुए जब 20 मिनट हो जाए तो आप इसमें पिस्ता की कतरन डाल दीजिएगा। मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच पिस्ता को बारीक काट कर डाला है और एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर डाला है।
अब हम दूध को 4-5 मिनट के लिए और पका लेंगे। पिस्ता और इलायची पाउडर डालने के बाद हमने दूध को 5 मिनट के लिए और पका लिया है। तो उबाल आने के बाद मैंने दूध को मीडियम फ्लेम पर पूरे 25 मिनट पकाया है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी हमने 80 ग्राम ली है। एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट बता रही हूँ आपको। एक लीटर दूध में 80 ग्राम चीनी, जो आप बाज़ार की kulfi खाते हो बिल्कुल उतना ही आपको इसमें मीठा मिलेगा। चीनी डालने के बाद हमें दूध को ज़्यादा नहीं पकाना है, केवल दो मिनट के लिए और पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं, चीनी भी अच्छे से घुल गई है। इस वक्त हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। ये देखिए दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है और ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। दूध को हमने ठंडा होने के लिए रख दिया है। इसे पूरी तरह से पहले रूम टेम्परेचर पर आने दीजिए। दूध रूम टेम्परेचर पर आ गया है और ये देखिए काफ़ी गाढ़ा हो गया है। और फ्रेंड्स यकीन मानिए इसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं आएंगे। यहाँ पर मेरे पास एल्यूमिनियम के kulfi मोल्ड है तो मैं इसमें kulfi जमा देती हूँ। आपके पास प्लास्टिक का हो या आप डिस्पोजल ग्लास में भी kulfi जमा सकते हो। ये देखिए इस तरह से। और इसी तरह से मेरे पास यहाँ पर मटकी है, मैं इसमें भी थोड़ा सा डाल देती हूँ। देखने में बहुत ही अच्छी लगती है इस तरह से। आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी प्लास्टिक के डब्बे में भी जमा सकते हो। तो ये हमारे मटके भी तैयार हो गए हैं। इस पर मैं एल्यूमिनियम फॉइल पेपर लगा देती हूँ ताकि जब हम फ्रीज़र में इसे रखें तो इसमें पानी ना आए। तो ये देखिए एक लीटर दूध में मार्केट वाली साइज़ की छः kulfi बनकर तैयार हुई है। इसे हम आठ से दस घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देते हैं। kulfi को रखे हुए दस घंटे हो गए हैं, तो चलिए अब हम इन्हें डी मोल्ड कर लेते हैं। तो मैं ये kulfi मोल्ड को थोड़ा सा सादा पानी में डिप कर देती हूँ ताकि इन्हें डी मोल्ड करना आसान हो जाए। और ये देखिए मैं आपको खोल कर भी दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया kulfi बनकर तैयार हुई है। तो बस अब मैं इसमें एक आइसक्रीम स्टिक लगा देती हूँ। ये देखिए kulfi हमारी तैयार है और एकदम दानेदार। और खाने में तो मैं आपको क्या बताऊं, आप बना कर देखेंगे तभी आपको पता चलेगा ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। इसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं आए हैं और जो हमने इसमें मीठा बताया है एकदम परफेक्ट है ये। तो बस अब मैं गार्निशिंग के लिए इस पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल देती हूँ। तो ये हमारी kesar pista kulfi तैयार हो चुकी है, जो बाज़ार वाली kulfi से कहीं कहीं ज़्यादा बेस्ट है। तो फ्रेंड्स रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।